Time leverage, well इस कंसेप्ट को सीखे बिना आप अमीर बन ही नहीं सकते। अगर आपको millionaire बनना है या मल्टी millionaire बनना है तो जो Time Leverage है इसे तो आपको फॉलो करना ही पड़ेगा। आज हम Time Leverage को बहुत ज़्यादा डेप्थ में समझने वाले हैं और ये समझने वाले हैं कि इसे हम अपनी लाइफ में अप्लाई कैसे करें जिससे ना सिर्फ हम फ्री हो बल्कि हमें पैसा भी आ रहा हो। अब Time Leverage को समझाने के लिए मैं आपके लिए एक एग्जाम्पल लेता हूँ। हम पढ़ाई लिखाई करते हैं, हम क्या बनते हैं, पढ़ लिख के डॉक्टर बन जाते हैं, इंजीनियर बन जाते हैं। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं एक डॉक्टर का। अब ये डॉक्टर इतना अच्छा डॉक्टर है, इसके पास इतनी बढ़िया स्किल्स हैं कि दूर दूर से लोग इसके पास आते हैं। अब ये डॉक्टर ऐसे तो मिलेगा नहीं, ये पैसे चार्ज करेगा। तो मान लेते हैं ये पांच हजार रुपए चार्ज करता है अपने एक पेशेंट से उसे कंसल्टेशन देने के लिए। तो उसके पास दिन में कभी दस कभी पंद्रह, मान लेते हैं बीस बीस पेशेंट्स एक एक दिन में आ जाते हैं। अब अगर एक डॉक्टर पांच हजार रुपये चार्ज कर रहा है बीस पेशेंट से, तो वो पर डे कितना कमा रहा है? आप यहाँ पे देख सकते हैं एक लाख रुपए डॉक्टर ने कमा लिए। अब एक लाख रुपए अगर डॉक्टर के पास एक दिन के आ रहे हैं और वो मान लेते हैं पूरे महीने काम कर रहा है, तो वो तीस लाख रुपए कमा रहा है। वेल, आप बोलेंगे सर तीस लाख रुपए कमाना तो बहुत ही बढ़िया बात है, ये तो बहुत बढ़िया कमा रहा है। पर प्रॉब्लम कब शुरू होगी जरा ये देखिए। मान लेते हैं डॉक्टर बहुत फेमस होना शुरू हो जाता है, इतना फेमस कि दूर दूर से इसके पास लोग आते हैं और अब बीस की जगह दो सौ लोग आके लाइन लगा लेते हैं कि हमें डॉक्टर से मिलना है। अब क्या ये डॉक्टर कितना ही अच्छा हो, इसके बाद कितनी स्किल्स हो, क्या ये दो सौ पेशेंट्स को ट्रीट कर सकता है? The answer is no. और यहीं से शुरू होता है द गेम ऑफ मनी। अगर आपको पैसा कमाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा। यहां पे तीस लाख रुपए जो है ये लिमिट है, इसके ऊपर ये डॉक्टर बढ़ नहीं पाएगा। बट अगर इससे इससे बड़ा करना है तो वो क्या कर सकता है, वो दो सौ पेशेंट्स को जाने नहीं देना चाहता। मान लेते हैं वो चाहता है कि मैं, मेरे जो दो सौ पेशेंट्स आए हैं जाए ना, और रोज अलग अलग पेशेंट्स आ रहे हैं, तो वो क्या करता है, एक हॉस्पिटल खोल देता है। अब कहता है दो सौ की जगह जी चार सौ भी आ जाएंगे तो भी हमारे हॉस्पिटल में कैपेसिटी है। वो अपने अंडर अलग अलग डॉक्टर्स को हायर कर लेता है, बढ़िया बढ़िया डॉक्टर्स को, और उसके नाम से क्योंकि हॉस्पिटल चल रहा है, पेशेंट्स आ रहे हैं, अब जो उसकी कमाई है वो मल्टीप्लाई होना शुरू हो जाती है इनफाइनाइट टाइम्स। अब ये एक हॉस्पिटल खोला, अगर उसके पास और ज़्यादा डॉक्टर्स आएंगे तो वो क्या करेगा, हॉस्पिटल्स की भी ब्रांचेस खोल देगा। अब आपके आसपास बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं जिनके पास चेन है, जैसे कि आप देखते हैं मैक्स हॉस्पिटल है उसकी चेन है, फोर्टिस हॉस्पिटल है उसकी चेन है। तो ऐसे बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं जिनकी चेन्स हैं और वो इसी तरीके से आगे बढ़े। अब ज़रा सोचिए, एक डॉक्टर जो आपके आसपास किसी सोसाइटी के अंदर या अपने क्लिनिक लेके बैठा है वो ज़्यादा कमा रहा है या फोर्टिस या मैक्स ज़्यादा कमा रहे हैं? आप कहेंगे ये ज़्यादा कमा रहे हैं, बट ये ज़्यादा क्यों कमा रहे हैं, इस कंसेप्ट को समझिए। They are using time leverage.
अब Time Leverage क्यों इतना ज्यादा इंटरेस्टिंग है, मैं इसे बहुत इंटरेस्टिंग फिनोमेना समझता हूं। क्यों समझता हूं? एक आदमी मान लेते हैं वो 10 लाख रुपए महीना कमा रहा है और 10 लाख रुपए महीना कमाने के लिए वो लगा पड़ा रहता है। उसके पास फैमिली के लिए कोई टाइम नहीं है, उसके पास अपने लिए भी कोई टाइम नहीं, उसकी हेल्थ सफर कर रही है, उसे स्ट्रेस हो रहा है और वो काम करता ही जा रहा है और कमा वो 10 लाख रुपए रहा है। आप कहोगे बहुत बड़े आदमी है, 10 लाख रुपए कमा रहा है, क्योंकि आप पैसों से तोलते हो हर चीज को, बट ऐसा नहीं होता। एक आदमी है जो सिर्फ 5 लाख रुपए कमा रहा है, बट उसके पास इतना टाइम है कि वो अपनी फैमिली को भी टाइम देता है, उसकी हेल्थ भी अच्छी रहती है, और यहाँ पे वो आदमी अपनी जॉब में 12 घंटे 14 घंटे लगा रहता है कॉन्टिन्यूस, और यहाँ पे वो आदमी सिर्फ 4 से 5 घंटे काम करता है और उसके बाद टाइम ज़्यादा है। तो जिस इंसान के पास टाइम है वो ज़्यादा अमीर हो सकता है, और अमीर ये भी है। अब बात ये नहीं आती कि ये 10 लाख रुपए कमा रहा है, 5 लाख रुपए कमा रहा है, 10 लाख बढ़िया है, या सर इसके पास एडवांटेज ज़्यादा है तो ये बढ़िया है। अभी एक चीज़ और, अ, मैटर करती है, वो समझ लीजिए आप। ये भी फर्क नहीं पड़ता कि ये 10 कमा रहा है 5 कमा रहा है, यहाँ पे प्रायोरिटी की बात है, बट क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अब वो समझना, क्योंकि अगर ये समझ लिया तो आज आपका दिमाग खुल जाएगा। ये 10 कमा रहा है, वो 5 कमा रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क इस बात से पड़ता है, मान लो ये आदमी बीमार पड़ गया और 1 महीने या 2 महीने या 3 महीने काम पर ना जा पाया, तो क्या पैसे आने कंटिन्यू रहेंगे या नहीं रहेंगे? और अगर यही आदमी यहाँ पे 5 कमा रहा है और ये काम पे नहीं जा पाया तो 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने या उससे भी ज़्यादा क्या पैसे आने कंटिन्यू रहेंगे? सबसे बड़ा सवाल। आज अगर आप 10,000 रुपये महीना भी कमा रहे हो, मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा कि कोई आदमी कितना भी कमा रहा है इससे फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क इस बात से पड़ता है कि अगर वो काम करना बंद भी कर दे किसी भी रीज़न से, भाई कोरोना वायरस फैल रहा है, कुछ नहीं हो, उसे कोरोना हो गया, वो 1 महीने के लिए घर पे पड़ा हुआ है, तो क्या उसे पैसा आ रहा है? अगर नहीं आ रहा तो अब कुछ करना पड़ेगा। Now you have to do something. और यहीं से कुछ बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग शुरू होता है। उस बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ को बोलते हैं passive income. अब जो ये passive income है, ये क्या मतलब है इसका passive income? देखो, दो तरह की इनकम होती है। एक होती है एक्टिव इनकम, जिसके लिए आप मेहनत करते हो, जो हमने पिछले एग्जाम्पल में समझा कि एक आदमी अगर 10 लाख कमा रहा है चाहे 20 लाख कमा रहा है, उसे कुछ हो गया और वो काम नहीं कर पा रहा, एक्टिव इनकम बंद हो गई। बट passive income वो चीज़ होती है जो लोगों को सपोर्ट करती है। इस लॉकडाउन के टाइम पे भी लोग घर पर हैं, बट अमीर लोगों को इतनी ज़्यादा परवाह नहीं है। क्यों? क्योंकि उन्होंने passive income के सोर्सेज बना रखे हैं। अगर उन्हें अपने passive income से इतना पैसा आ रहा है कि वो अपनी फैमिली को सस्टेन कर सकते हैं, दे आर हैप्पी. भैया हम तो घर पे ही रहेंगे, हम कहीं नहीं जाएंगे। और गरीब आदमी ये सोच रहा है कि अगर मैं घर से बाहर नहीं निकलूंगा, जिसके पास एक्टिव इनकम आ रही थी, तो मेरे घर वाले भूखे मर जाएंगे। बट आज अगर आपको अमीर बनना है तो आपको ये समझना पड़ेगा कि passive income के सोर्सेज बनाइए। अब passive income के सोर्सेज क्या हो सकते हैं? देखिए, क्योंकि अमीर लोग होते हैं तो उनके पास पैसा होता है, इसलिए वो अमीर है, तो वो इन्वेस्टमेंट्स करके अपने जल्दी से सोर्सेज बना लेते हैं। अब इन्वेस्टमेंट्स का क्या मतलब है? मान लीजिए एक अमीर आदमी है, उसने अपना 1 करोड़ रुपए कहीं ऐसी जगह इन्वेस्ट किया हुआ है जहां से उसे 12% की रिटर्न आती है। 12% की रिटर्न बहुत जगहों से आ सकती है, म्यूचुअल फंड से आ सकती है। इसके अलावा उसने कहीं पे पैसे मान लो किसी को ब्याज पे दे रखे हैं, तो उसे मान लो 1% महीने का आता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती। 1%, 1 करोड़ का 1% होता है 1 लाख, उसे 1 लाख रुपए महीना आ रहा है उसकी एक investment से। हो सकता है उसने कहीं पे रेंट पे अपने प्रॉपर्टीज डाली हो, शॉप्स डाली हो और उसे रेंटल इनकम आ रही है। अब क्योंकि उसे रेंटल इनकम आ रही है, उसकी अगेन passive income है। Passive income कई तरीके की हो सकती है। हो सकता है उसका कोई business हो जो ऑनलाइन चल रहा हो, और अगर वो काम ना भी करे तब भी उसे ऑनलाइन पैसा आ रहा हो, जो अगेन passive income का पार्ट है। बट investment से अमीर बनना तब पॉसिबल है जब हमारे पास investment करने के लिए पैसा हो। अब गरीब आदमी क्या करे? अब आपका सबसे बड़ा सवाल आएगा, सर यहाँ पे तो आप एग्जांपल दे रहे हो प्रॉपर्टी के, आप एग्जांपल दे रहे हो भाई हमारे पास 1 करोड़ रुपए हमने investment कर दी, बट अगर हमारे पास पैसा ही ना हो तो क्या होगा? यहां से शुरू होता है कि आप business करके भी passive income क्रिएट कर सकते हो। अब अगर आप देखोगे ज्यादातर लोग business को ये समझते हैं कि भैया एक दुकान खोल लो, एक मोबाइल की दुकान खोल लो, एक गारमेंट्स की दुकान खोल लो और दुकान खोल के बैठ जाओ, इसे business है। ये business नहीं है, ये सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है। आपको business में और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में फर्क समझना पड़ेगा। अब सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की मैं बात नहीं कर रहा, मैं business की बात कर रहा हूँ। Business वो होता है कि आप काम ना भी करो तब भी आपके अंडर लोग हों जो आपके लिए काम कर रहे हो और आपको पैसा आ रहा हो। अब यहाँ पे जो business है, क्योंकि अब लॉकडाउन वाली सिचुएशन चल रही है, ऑनलाइन business का ट्रेंड आ गया। जो ऑफलाइन बिजनेसेस हैं वो सफर कर रहे हैं और आगे भी करेंगे, क्योंकि वी डू नॉट नो ये सिचुएशन कब जाके बेटर होगी। बट अगर आप ऑनलाइन business करना सीख लेते हो और यहाँ पे आप ये देखते हो कि business वो करना है जिसमें अगर मैं एक बार मेहनत करूं, देखो यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया था, एक आदमी 10 लाख रुपए कमा रहा है और वो दिन के 10 घंटे, 12 घंटे, 14 घंटे काम कर रहा है। ये बिल्कुल भी गलत नहीं है अगर वो अपने business के लिए कर रहा है, क्योंकि एक बार मेहनत करके वो 4 घंटे भी काम ना करे, क्या जीरो अगर आवर्स भी काम करेगा तब भी उसे पैसा आ रहा होगा, चाहे थोड़ा कम सही बट पैसा आ रहा होगा। ये business का एडवांटेज होता है। बट ये चीज ज्यादातर लोग समझ ही नहीं पाते अपनी लाइफ में कि उन्हें कुछ ऐसा बिल्ड करना है कि वो काम ना भी करें तब भी पैसा है। अब जरा सोचो मुकेश अंबानी अगर वो एक महीने के लिए अपनी वाइफ के साथ आउट ऑफ इंडिया चला जाए, किसी आइलैंड में चला जाए, उसका फोन ना चल रहा हो, तो क्या पैसे आ रहे होंगे? ये तो मैंने बहुत बड़ा एग्जाम्पल ले लिया मुकेश अंबानी। आप अपने आसपास छोटे मोटे लोग भी देख सकते हो जो बहुत ज़्यादा काम नहीं करते बट उनके पास पैसे आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि passive income के सोर्सेज बने हुए हैं। आज अगर आपने समझ लिया कि मुझे टाइम को लेवरेज करना है, अब लेवरेज का मतलब क्या होता है कि आप अपना काम किसी और को सौंप दो। और इसके लिए मैं आपको एक बहुत बढ़िया एडवाइस दे रहा हूं। यहां पे मैं आपको एक की जगह चलो दो एडवाइस देता हूं और इन्हें आप आज से फॉलो करेंगे। सबसे पहली चीज, आप हमेशा अपने आप से सवाल पूछो, whatever you are doing, if you are into business और व्हाटएवर यू आर डूइंग, आप अपने आप से सवाल पूछो, how this can be done without me, how this can be done without me. ये मेरे बिना कैसे हो सकता है? मैं एग्जांपल देता हूं। आप देखते हो कि जो अमीर लोग होते हैं वो ड्राइवर रखते हैं। वो ड्राइवर क्यों रखते हैं? आप कहते हो इतनी बड़ी गाड़ी खरीदी, करोड़ों की गाड़ी खरीदी, खुद ना चलाओ तो क्या मजा, बहुत सारे ऐसे लोग बोलते हैं। बट आपको पता है वो अमीर क्यों है? क्योंकि वो जब गाड़ी नहीं चला रहे होते ना तो वो अपना फ़ोन चला रहे होते हैं, और उस फ़ोन में पाँच मिनट में वो वो काम कर रहे होते हैं जो उस ड्राइवर की सैलरी पाँच मिनट में निकाल देगा। मतलब उस ड्राइवर की सैलरी पंद्रह बीस हज़ार रुपये, तो पंद्रह बीस हज़ार रुपये तो वो एक दो तीन घंटे में कमा लेगा बंदा, या हो सकता है पूरे दिन में कमाए। बट उससे उसको फ़ायदा क्या हो रहा है, एक तो उसकी एनर्जी बच रही है, उसका अटेंशन उसके काम पर है, इसलिए उसने ड्राइवर रखा हुआ है। बहुत सारे नौकर चाकर रखे होते हैं, घर का काम लोग कर लेंगे। इसी तरीके से ऑफिस के अंदर बहुत सारे लोग काम कर रहे होते हैं, क्योंकि सारा काम एक आदमी नहीं कर सकता। अगर आप अपने आप से आज बड़े छोटे लेवल पे, बहुत बेस लेवल पे, अब मैं ये नहीं कह रहा स्कूल का असाइनमेंट नहीं बनाएंगे तो ढूंढेंगे मेरे बिना कैसे होगा, अरे एक लड़की पटा लेता हूँ वो कर लेगी, तो ये मैं आपको लेवरेज का कंसेप्ट नहीं दे रहा, ऑल दो आप फॉलो कर सकते हो, बट द थिंग इज अगर आप लेवरेज करा रहे हो तो ये चीज़ ध्यान रखना कि आप उससे बेहतर काम कर रहे हो। आप संडे को अपनी गाड़ी धोने की जगह आप मेरी ट्रेनिंग्स ले रहे हो तो उसमें आपको फ़ायदा क्या है कि आपने गाड़ी किसी से दो सौ रुपये दे के धुलवा ली, बट जो ब्रेन है ना आपका, जो दो करोड़ रुपए क्या दो सौ करोड़ रुपए भी आपको कमा के दे सकता है, आपने उस पर अपना टाइम लगा लिया। तो time is more valuable than money, and if you really want to be millionaire you have to follow this. तो मैंने आपको बोला था दो एडवाइस दूंगा। पहली एडवाइस है how this can be done without me. Always ask yourself, कोई भी काम कर रहे हो मेरे बिना कैसे हो सकता है? आप डॉक्टर हो, आप पेशेंट देख रहे हो, मेरे बिना कैसे हो सकता है? आप कुछ भी कर रहे हो, मेरे बिना कैसे हो सकता है? भाई मेरी दुकान है, मैं दुकान पे आके बैठता हूँ, मेरे बिना कैसे हो सकता है? जब अगर आप ये सवाल अपने आप से पूछते गए, आपका business यहां से यहां पहुंच जाएगा ऑटोमेटिकली, क्योंकि ये रूल है business का। आप जितना ज़्यादा लेवरेज कर दोगे उतने ज़्यादा फ्री हो जाओगे। And what is the goal of life? To be financially free, to be timely free, time से फ्री हो जाओ। और टाइमली में दो चीज़ें हैं, एक तो कम उम्र में और दूसरा कि आपको टाइम ना देना पड़े। अब जैसे मैंने बोला था, I will give you my second advice, and this advice is like, आप जो भी काम कर रहे हो, व्हाटएवर यू आर डूइंग, आपको बनना है millionaire. हमने लास्ट वीडियो में बात करी थी, millionaire बनना है आपको। अपने आप से हमेशा पूछो, जो भी आप कर रहे हो क्या ये आपको millionaire बनाएगा? व्हाटएवर यू आर डूइंग, आज आप कुछ भी कर रहे हो, कुछ भी, आज आप एक किताब पढ़ रहे हो, आपको समझ आ रहा है इस किताब से जो मैं पढ़ रहा हूँ इसे पढ़ के अपनी लाइफ में अप्लाई करके हाँ मैं एक millionaire बन सकता हूँ। बट अगर आप गेम खेल रहे हो, आप टीवी देख रहे हो, आप आईपीएल देख रहे हो, अपने आप से पूछो ये आईपीएल देखने से मैं क्या करोड़पति बनूंगा? The answer is no. आप खुद से पूछो, अपने आप से पूछो। आप गर्लफ्रेंड के साथ लगे पड़े हो, दो घंटे बर्बाद कर दिए, क्या इससे मैं करोड़पति बनूंगा? क्योंकि अगर आपको रियली बनना है, सच में बनना है, तो ये सवाल अपने आप से पूछना पड़ेगा, will This make me a millionaire, क्योंकि हमने बात करी थी लास्ट वीडियो में कि आपको प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में बात करनी है कि मैं millionaire, millionaire बन रहा हूं, और आप कुछ भी ऐसा करते हो जो आपकी प्रोसेस को रोक रहा है, आपको रोक रहा है। आप देखिए, आपने एक गैस स्टोव के ऊपर कुकर रखा, कुकर में चावल डाले और चावल आपके उबल रहे हैं, वो बन रहे हैं, बट आप क्या कर रहे हो, आप गेम खेल रहे हो। आप गेम क्या खेल रहे हो, आप कभी स्टोव ऑन करते हो फिर ऑफ करते हो, कभी ऑन करते हो कभी ऑफ करते हो, तो ये तो बीरबल की खिचड़ी हो गई, ये कभी नहीं बनेगी, ये कभी भी नहीं बनेगी। कब बनेगी वो? जब आप उसे लगातार फायर पे रखोगे। तो this goes for your focus, आपके फोकस के लिए जाता है कि whatever you are doing, just ask yourself, will this make me a millionaire? क्या आप अपने क्लाइंट से बात कर रहे हो, उस पर टाइम लगा रहे हो, आप सेल्स कैसे बढ़ा सकते हो इस चीज़ के ऊपर टाइम लगा रहे हो, या फिर आप इस चीज़ के ऊपर टाइम लगा रहे हो कि आज ना मैं अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर लेता हूँ, आज पियेंगे बैठ के बहुत मज़ा आएगा। यार ये तो आप पूरी ज़िंदगी कर सकते हो, बट एक बार एफर्ट लगा के कुछ ऐसा प्रोड्यूस कर दो, एक बार कुछ ऐसा business प्रोड्यूस कर दो जो Lifetime आपको कमा के दे, जिससे आप फाइनेंशियली फ्री हो जाओ। And that's the goal. If this is your goal, comment below कि sir I want to become financially free. आप फाइनेंशियली फ्री होना चाहते हो, नीचे कमेंट कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। क्या मजा आ रहा है आपको goselfmade university के अंदर? इफ यस, कमेंट कीजिए, लाइक करिए, जिससे मुझे पता लगे कि आपको मजा आ रहा है। फाइनली यूट्यूब पे आप ये वीडियो देख रहे हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, कब करोगे भाई? अब कर लो ना जल्दी से, एंड नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करो। फाइनली फेसबुक पे देख रहे हो, फॉलो कीजिए। और जैसे हमने एक बात करी थी, मैं यहाँ पे रोक रहा हूँ आपको, जब हमने ऑनलाइन business की बात करी थी कि ये टाइम है ऑनलाइन business क्रिएट करने का, और पीपल डू नॉट नो कि ऑनलाइन business कैसे किया जा सकता है, how you can be a digital entrepreneur. So हमारा उसके लिए एक एक्सक्लूसिव ट्रेनिंग है, वो आप ले सकते हो। अगर आपको ऑनलाइन business शुरू करना, आपको ये जानना है कि घर पे बैठे बैठे आप कैसे पैसा कमा सकते हो, so you can join fast track millionaire training program. मैं जो स्क्रीन पे नंबर दे रहा हूँ, इस नंबर पे कॉल करके इस कोर्स की भी जानकारी ले लो। डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में इसका पीडीएफ डाल देंगे, तो आप पढ़ सकते हो, कितना कुछ आपको सीखने को मिलेगा। So I will see you in the training course now. Till that time, you goselfmade. One, two, three, go!